नमस्कार, ये आकाशवाणी है। अभी आप दिनेश कुमार सिंह से समाचार सुनेंगे। पहले मुख्य समाचार। कर्नाटक विधानसभा चुनाव में कांग्रेस स्पष्ट बहुमत की ओर, कांग्रेस ने अड़तीस सीटें जीती, एक सौ चौंतीस पर आगे, भाजपा पैंसठ सीटों पर आगे। विधानसभा उपचुनाव में बीजू जनता दल ने उड़ीसा में झारसुगुडा सीट जीती, उत्तर प्रदेश में अपना दल सोनेलाल ने सवार सीट जीती और छियानवे सीट की मतगणना जारी। पंजाब में जालंधर लोकसभा सीट के उपचुनाव में आम आदमी पार्टी आगे। उत्तर प्रदेश स्थानीय निकाय चुनाव में भारतीय जनता पार्टी का वर्चस्व, मेयर की सत्रह सीटों में से एक जीती और पंद्रह पर बढ़त। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुजरात में लगभग चार हजार चार सौ करोड़ रुपए की परियोजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास किया। भारत से कृषि और संबंधित उत्पादों का निर्यात चार लाख करोड़ रुपए से अधिक हुआ। और आईपीएल क्रिकेट में मुंबई इंडियंस ने गुजरात टाइटंस को सत्ताईस रनों से हराया। अब समाचार विस्तार से। कर्नाटक विधानसभा चुनाव में कांग्रेस सबसे बड़ी पार्टी के रूप में उभरी है। ताजा रुझान के अनुसार पार्टी एक सौ चौंतीस सीट पर आगे चल रही है। भारतीय जनता पार्टी पैंसठ सीटों पर बढ़त बनाए हुए, जनता दल सेकुलर इक्कीस सीटों पर आगे है, अन्य चार सीटों पर आगे हैं। कुल दो सौ चौबीस सीटों में से अब तक बासठ नतीजे घोषित किया जा चुके हैं। इनमें से कांग्रेस को अड़तीस और भारतीय जनता पार्टी को पंद्रह सीटें मिली हैं। जनता दल सेकुलर ने छह और अन्य ने तीन सीटें जीती हैं। कर्नाटक कांग्रेस विधायक दल बेंगलुरु में बैठक होगी। प्रमुख उम्मीदवारों में मुख्यमंत्री और भाजपा उम्मीदवार बसवराज बोम्मई सिगगांव सीट पर आगे हैं। भाजपा के विजेंद्र येदियुरप्पा शिकारीपुर सीट पर और रमेश जरकीहोली गोकाक सीट पर आगे हैं, जबकि पार्टी के सीटी रवि चिकमंगलूर सीट पर पीछे चल रहे हैं। वरुणा सीट पर कांग्रेस उम्मीदवार तथा पूर्व मुख्यमंत्री सिद्धारमैया आगे हैं। कनकपुरा सीट पर कांग्रेस के डीके शिवकुमार भी आगे चल रहे हैं। पार्टी के प्रियांक खड़गे चिट्टापुर निर्वाचन सीट पर बढ़त बनाए हुए, जबकि कांग्रेस के जगदीप शेट्टर हुबली धारवाड़ सेंट्रल सीट पर पीछे चल रहे हैं। एच डी कुमारस्वामी चिन्ना पट्टन सीट पर आगे चल रहे हैं। निवर्तमान विधानसभा में सत्ताधारी भाजपा की एक सौ सोलह, कांग्रेस की उनहत्तर, जनता दल सेकुलर की उनतीस, बहुजन समाज पार्टी की एक सीट थी, जबकि दो निर्दलीय विधायक थे। उड़ीसा के झारसुगुड़ा विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र के उपचुनाव में बीजू जनता दल की दीपाली दास जीत गई हैं। उन्होंने अपने निकटतम प्रतिद्वंदी भाजपा उम्मीदवार टंकाधर त्रिपाठी को अड़तालीस हजार सात सौ इक्कीस वोटों से हराया। कांग्रेस उम्मीदवार तरुण पांडे को केवल चार हजार चार सौ छियानवे वोट मिले। उत्तर प्रदेश में रामपुर की सवार सीट पर उपचुनाव में भाजपा गठबंधन सहयोगी अपना दल सोनेलाल के शफीक अहमद अंसारी ने समाजवादी पार्टी के अनुराधा चौधवान को आठ हजार से अधिक वोटों से हराया। मिर्जापुर जिले की छियानवे सीट पर भी अपना दल की उम्मीदवार रिंकी कोल आगे चल रही हैं। पंजाब में जालंधर लोकसभा सीट के उपचुनाव की मतगणना में आम आदमी पार्टी के सुशील रिंकू आगे चल रहे हैं।
राज्य की सात सौ साठ शहरी निकायों के चुनाव की मतगणना जारी है। उत्तर प्रदेश भारतीय जनता पार्टी गठबंधन भारी बढ़त बनाए हुए भाजपा के बिहारीलाल आर्य ने झांसी ज़िले की मेयर सीट जीत ली है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि उनकी सरकार असमानता को दूर कर रही है। सरकार हर लाभार्थी को योजनाओं का लाभ पहुंचना सुनिश्चित कर चुकी है। श्री मोदी ने आज गांधीनगर में विभिन्न परियोजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास किया। प्रधानमंत्री ने कहा कि भारत का विकास उसकी सरकार की आस्था और प्रतिबद्धता है। उन्होंने कहा कि दशकों से विभिन्न आवास योजनाओं के बावजूद पचहत्तर प्रतिशत आबादी के पास शौचालयों की उचित सुविधा नहीं है। प्रधानमंत्री ने कहा, घर केवल एक आश्रय स्थल ही नहीं, बल्कि यह आस्था का वह स्थान है जहाँ अपने सपने साकार होते हैं और नई संभावनाएँ पैदा होती हैं। उन्होंने कहा कि उनकी सरकार लाभ पहुंचाते समय धर्म या जाति नहीं देखती है और यही वास्तविक धर्म निरपेक्षता है। श्री मोदी ने कहा कि उनकी सरकार ने आवास को गरीबी के खिलाफ लड़ाई का मज़बूत आधार बनाया है। इससे गरीबों का सशक्तिकरण होगा और सम्मान बढ़ेगा। श्री मोदी ने कहा कि पिछले नौ वर्षों में गरीबों को लगभग चार करोड़ आवास उपलब्ध कराए गए हैं। इनमें से लगभग सत्तर प्रतिशत आवास महिलाओं के नाम पर है। यह माताओं और बेटियों को लखपति दीदी बना रही हैं। उन्होंने कहा कि जब गरीबों को अपने जीवन की बुनियादी जरूरतों की चिंता कम होती है तो उनका आत्मविश्वास बढ़ता है। श्री मोदी ने कहा कि सरकार जीवन सुगमता और जीवन की गुणवत्ता दोनों पर बराबर ज़ोर दे रही है। गांधीनगर में एक कार्यक्रम के दौरान उन्होंने 2450 करोड़ रुपए से अधिक की विकास परियोजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास किया। केंद्रीय ऊर्जा और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्री आर के सिंह ने आज नई दिल्ली में हरित ऊर्जा नियमों से संबंधित एक बैठक की अध्यक्षता की। हरित ऊर्जा से संबंधित ये नियम देश के वर्ष 2030 के लिए निर्धारित राष्ट्रीय लक्ष्य हासिल करने के उद्देश्य से उत्सर्जन 45 प्रतिशत तक कम करने की दिशा में प्रमुख कदम है। श्री सिंह ने उद्योगों प्रमुखों से हरित ऊर्जा लक्ष्य तय करने और हरित ऊर्जा नियमों के प्रावधानों का लाभ उठाने की अपील की। उन्होंने कहा कि इससे हरित ऊर्जा की दरें तर्कसंगत बनेंगी तथा पर्यावरण को सतत बनाए रखने में भी मदद मिलेगी। हरित ऊर्जा नियमों की अधिसूचना हरित ऊर्जा को बढ़ावा देने, कचरे से ऊर्जा बनाने तथा ऊर्जा की खरीद और खपत के लिए की गई है। इन नियमों के अंतर्गत उपभोक्ता ऊर्जा वितरण कंपनियों से हरित ऊर्जा आपूर्ति की मांग कर सकते हैं। ये कंपनियाँ उपभोक्ताओं के लिए हरित ऊर्जा की खरीद और आपूर्ति के लिए जवाबदेह होगी। केंद्रीय अल्पसंख्यक कार्य मंत्री स्मृति ईरानी ने आज हज यात्रियों की सहायता के लिए चयनित चार सौ अड़सठ कर्मियों के दो दिन के प्रशिक्षण कार्यक्रम का उद्घाटन किया। इन कर्मियों को इस वर्ष हज पर जाने वाले पौने दो लाख यात्रियों को चिकित्सा और प्रशासनिक सुविधाएँ उपलब्ध कराने का प्रशिक्षण दिया जाएगा। श्रीमती स्मृति ईरानी ने कहा कि इस वर्ष चार हज़ार तीन सौ से अधिक महिलाएँ महरम के बगैर हज यात्रा पर जाएँगी, जो अब तक की सबसे बड़ी संख्या है। उन्होंने कहा कि सरकार भारतीय नागरिकों के हज यात्रा की लागत को कम करने पर ध्यान दे रही है।
श्रीमती ईरानी ने कहा कि पहली बार हज यात्रियों को भारतीय स्टेट बैंक के माध्यम से फॉरेक्स कार्ड दिए जा रहे हैं। इस अवसर पर श्रीमती ईरानी ने हज यात्रियों और उनकी सहायता के प्रयोजन से चयनित कर्मियों के लिए हज गाइडलाइन भी जारी की। केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण राज्य मंत्री डॉक्टर भारती प्रवीण पवार ने आज शंघाई सहयोग संगठन के सदस्य देशों के स्वास्थ्य मंत्रियों की बैठक की अध्यक्षता की। यह बैठक वीडियो कॉन्फ्रेंस के ज़रिए की गई। इसमें आयुष मंत्री सर्बानंद सोनोवाल, स्वास्थ्य संगठन के महानिदेशक टेड्रोस घेब्रेयसस, शंघाई सहयोग संगठन के महासचिव चांगमिंग और संबद्ध पक्षों ने भाग लिया। संगठन के सभी सदस्य देशों के प्रवासों पर डॉक्टर भारती प्रवीण पवार ने कहा कि इस चर्चा से दुनिया में सभी को स्वास्थ्य सेवा सुलभ करने में मदद मिलेगी। स्वास्थ्य सेवाओं के वितरण में प्रौद्योगिकी की भूमिका का उल्लेख करते हुए डॉक्टर पवार ने कहा कि डिजिटल स्वास्थ्य सेवा से सभी पक्षों को जोड़ा जा सकता है। उन्होंने सदस्य देशों से सर्वोत्तम प्रथाओं के आदान प्रदान और सहयोग को बढ़ावा देने का आग्रह किया। केंद्रीय आयुष मंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने कहा कि आयुर्वेद जैसी पारंपरिक चिकित्सा पद्धति स्वास्थ्य सेवा प्रणाली का एक महत्वपूर्ण अंग है। यह संपूर्ण इलाज में कारगर है। देश से कृषि और अन्य संबंधित उत्पादों का निर्यात चार लाख करोड़ रुपए का आंकड़ा पार कर गया है। कृषि और किसान कल्याण मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने कहा कि पिछले वर्षों में कृषि क्षेत्र का प्रदर्शन काफी अच्छा रहा है और इसने वैश्विक खाद्य सुरक्षा में महत्वपूर्ण योगदान किया है। श्री तोमर कल वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से शंघाई सहयोग संगठन के सदस्य देशों के कृषि मंत्रियों की बैठक की अध्यक्षता कर रहे थे। बैठक में रूस, उज्बेकिस्तान, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, तजाकिस्तान, चीन और पाकिस्तान ने भागीदारी की। भारत की अध्यक्षता में संगठन के सदस्य देशों ने स्मार्ट कृषि परियोजना को मंजूरी दी। श्री तोमर ने कहा कि भारत कृषि क्षेत्र में विश्व में सबसे अधिक रोज़गार देने वाला देश है, जहाँ आधी से अधिक जनसंख्या कृषि और सहयोगी क्षेत्र पर निर्भर है। जी सेवन के वित्तीय प्रमुखों ने मुद्रास्फीति को नियंत्रण में रखने, ऋण के बोझ से जूझ रहे देशों की मदद करने और वित्तीय प्रणाली को मजबूत करने का संकल्प लिया है। जी सेवन देशों के वित्त मंत्रियों और सेंट्रल बैंक प्रमुखों की तीन दिन की बैठक आज जापान के निगाता में संपन्न हुई। संयुक्त वक्तव्य में स्वच्छ ऊर्जा स्रोतों के विकास और वैश्विक आर्थिक समायोजन क्षमता बढ़ाने के लिए अधिक स्थायी व्यवस्था की प्रतिबद्धता व्यक्त की गई है। देश में एक हजार दो सौ तेईस लोगों में कोरोना संक्रमण की पुष्टि हुई है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया कि कल दो हजार सात सौ बीस संक्रमित उपचार के बाद स्वस्थ हुए। बांग्लादेश प्रशासन दक्षिण पूर्व तटवर्ती इलाकों से चक्रवात मोखा के कल टकराने की आशंका के मद्देनजर अत्यधिक सतर्कता बरत रहा है। कॉक्स बाजार के हवाई अड्डे को आज से कल तक के लिए बंद कर दिया गया है।
आज सुबह चक्रवात मोखा चटगांव बंदरगाह से लगभग 615 किलोमीटर और कॉक्स बाजार बंदरगाह से 745 किलोमीटर दूर में था। आईपीएल क्रिकेट में कल रात मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में हुए मैच में मुंबई इंडियंस ने गुजरात टाइटंस को 27 रनों से हरा दिया। आज हैदराबाद में दोपहर बाद से सनराइजर्स हैदराबाद का मुकाबला लखनऊ सुपर जायंट्स और दिल्ली में साढ़े सात बजे दिल्ली कैपिटल्स का पंजाब किंग्स से होगा। ताशकंद में आईबीएफ पुरुष विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप में भारत के तीनों मुक्केबाजों ने कांस्य पदक जीते। इसी के साथ समाचार बुलेटिन समाप्त हुए। नमस्कार।